तो <clears throat> बंदा खुश है कि नहीं? सबसे पहले बंदा खुश रहे, फिर अपना काम करे। मैंने ज़्यादा काम किसी को बोला नहीं, सिर्फ एंड सिर्फ आपको आठ घंटे सोना है और सोलह घंटे पढ़ना है। बोलता है ऐसा भी कोई पागल पढ़ता है क्या? मैंने खुद पढ़ा हूँ। आप बोला आपका ज़िंदगी में और कुछ काम धाम नहीं था तो आपने पढ़े होंगे। <laughs> ठीक है, आपका ज़िंदगी में और कोई काम धाम नहीं है। हम आपको क्या लगता है कि आपका काम धाम नहीं था क्या? हमारा भी ज़िंदगी में कोई काम धाम नहीं है क्या? तो बात ये होता है कि ज़िंदगी में जो जो टाइम से आप गुजार रहे हो, जिस टाइम से, ये कोई नॉर्मल टाइम नहीं है। आइदर तो आप यहाँ से निकलने का कम से कम टाइम में प्रयास करें। अगर कम से कम टाइम में आपको निकलना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट इकट्ठा डाल देना है, सीधा जुगाड़। कम से कम टाइम में अगर आपको ये करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम इसमें निकालना है। जैसे मैंने आज लगाया हूँ बार्क एंड इसरो का practice session welding part one. तो क्या होता है, क्या ठीक से सब कुछ सुनाई दे रहा है ना? शशिकांत, कुशाग्र, एसएससी जेई के लिए क्लास ले सकते हैं। हाँ शशिकांत, मैं उसके भी बताता हूँ बेटा। ये जो मैं आज लगाया हूँ बार्क एंड इसरो का practice session welding part one. तो मेरा जो पढ़ाना है, मेरा जो चीज़ है कि पहले तो वेल्डिंग में क्या होता है, थियोरिटिकल कुछ चीज़ आता है और न्यूमेरिकल। अब बार्क वाले क्या करता है, वो लोग न्यूमेरिकल छोड़ के कुछ देखता ही नहीं है, ठीक है। इसरो में न्यूमेरिकल एंड थियोरिटिकल मिक्स होके आता है, इसमें थियोरिटिकल भी आता है, न्यूमेरिकल भी आता है। और बार्क वाले का इच्छा होता है कि सही सही में हम लोग सिर्फ भर भर के क्या देंगे, न्यूमेरिकल देंगे। एंड इसमें भी प्रोडक्शन से सबसे ज़्यादा जो इन लोगों का क्वेश्चन आता है वो आता है वेल्डिंग का। इसलिए मैंने सबसे पहले वेल्डिंग पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ, वेल्डिंग बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो इसमें जो बार्क है एंड इसरो है, पहले ध्यान रखें कि जब भी कोई चीज़ बताया जाता है, जब भी कोई चीज़ का हिसाब किताब करना होता है तो हमें कैसे करना है। अब शशिकांत का एक सवाल है कि सर आप क्या एसएससी जेई के क्लास ले सकते हैं? मैं बिल्कुल क्लास कराता हूँ, एसएससी जेई का पूरा क्लास कराता हूँ। और उसके बाद मैंने इसमें क्या किया, अगर आप बोलोगे मुझे सब कुछ चाहिए एवरीथिंग, तो आपको सब सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। अगर आपने बोला नहीं मुझे जो फ्री वाला पार्ट है मुझे वो चाहिए, तो यहाँ पे देखो एक ऐसे सीट होगा, स्प्रेड सीट होगा, जिस स्प्रेडशीट में लिखा होगा SSC JE AE and PSU exam. इस स्प्रेडशीट में आप देखिए कि ये है आपका फ्री वाला, ये जहां भी फ्री लिखा है वो फ्री वाला है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट जो है for SSC JE state AE and PSU exam. इसमें देखो थ्योरी ऑफ मशीन का कितना पार्ट कराया, 18।
फिर डीआरडीओ मेंस का कुछ कराया, थ्योरी ऑफ मशीन कुछ कराया। इसके बाद देखो इसमें मेटल कटिंग का करा रखा हूँ, एच एम टी का करा के रखा हूँ, Welding का फ्री क्लास कर रखा हूँ। ये सारे एस एस सी जेई का हो चुका है। शशिकांत अभी दिखाई दिया बेटा। और ऐसे नहीं और भी है, आपका सोम हो चुका है, इसके बाद थर्मोडायनेमिक्स हो चुका है। मतलब आप देखोगे कि यहाँ पे बहुत सारे सब्जेक्ट हो चुका है, लेकिन इसमें सारा चीज जैसे आपका एक दो होगा जो हमें सब्सक्रिप्शन चाहिए एस एस सी जेई का, तब जाके होगा। मैंने एस एस सी जेई का जो क्लास पढ़ाता हूँ उसमें सब्सक्रिप्शन चाहिए, तो आपके लिए ये जुगाड़ बना हुआ है। मतलब आप जो सोचते हो मुझे पढ़ा दो, मंडल उससे पहले पढ़ा दिया, ठीक है। आप जब सोचते हो कि ऐसे पढ़ा दो, पढ़ा दिया, तो इसके केस में जैसे ये है मेरा स्प्रेडशीट जो आप देख रहे हो उसका क्यूआर कोड, जैसे इसको क्यूआर कोड करोगे ऐसे ही जैसे इसको क्यूआर कोड स्कैन करोगे तो आपको डायरेक्टली ये वाला लिंक मिल जाएगा जो मैं अभी दिखा रहा था। और उसमें ऐसा नहीं किसी बेसिस से चाहिए, आपको ज़िंदगी में जो एग्जाम देने का कभी भी इच्छा हो तो आप उसमें देखना। बोला सर मुझे ना अभी प्लस आइकॉनिक GATE IES देने का इच्छा है, तो this is your plus and iconic जो स्टूडेंट का सब्सक्रिप्शन है उसके लिए। बोला सर मेरे पास सब्सक्रिप्शन नहीं है, तो ये आपका उसके लिए है। एक सी पेपर से जो GATE देना चाहता है उसके लिए है। अगर मेंस एग्जाम देना चाहता हो जैसे एस एस सी जे हो गया, डी आर डी हो गया, उसका मेंस एग्जाम होता है उसके लिए है। वर्चुअल कैलकुलेटर गाइडलाइन जानना चाहते हो इसके लिए है। पोस्ट GATE गाइडेंस चाहते हो आपका ये वाला ये है। ये आपका ब्रह्मास्त्र बैच हम पढ़ाए थे पहले। क्विक रिवीजन कोर्स करना चाहते हो इसके लिए है। मतलब आप देख रहे हैं कि कौन सा चीज़ नहीं है, हर चीज़ हम कराते रहते हैं एंड यहाँ पे एकदम सीक्वेंस में लॉजिकल वे में आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। इसलिए सारे बच्चे को मैं एक ही बात कहूँगा कि आप लोग खुश होके इसको फॉलो करें एंड उसका क्यूआर कोड आपके सामने जो दिख रहा है that is the QR code and ये क्यूआर कोड स्कैन करें, इसको बुकमार्क करके रखें सो that जिंदगी में भूले नहीं। क्लियर हुआ विषय? इसलिए जिंदगी में भूलना नहीं है। थोड़ा सा गर्मी लग रहा है, मैं थोड़ा टार्बो में ऑन कर देता हूं। तो अगर ऐसा केस है, अब बात हो रहा है सर ये जो आज आप पढ़ाने जा रहा है Welding, उसमें आप क्या कराने वाले हैं? सर Welding में अगर मैं अभी देखता हूं कि सबसे पहले एग्जाम है BARC का, और BARC में आज तक एक भी थियोरिटिकल क्वेश्चन नहीं दिया। जब थियोरिटिकल वही लोग नहीं देता है तो मैं कहाँ क्यों थियोरिटिकल पढ़ाऊँ? तो सीधा हम चलते हैं इसका न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करना है। बट बट न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए जो चीज़ का रिक्वायरमेंट है वो होता है, क्या आपने Welding कभी देखा है? जैसे अगर आपको बोला जाए कि आर्क Welding है, किस तरह से मेटल ट्रांसफर होता है, ध्यान से देखिए, गौर से देखिए, आंख फाड़ के देखिए कि दिस इज द मटेरियल जो मेल्ट होता जा रहा है एंड वो यहाँ पे गिरता जा रहा है। तो ये मेटल मेल्ट होता जा रहा है इलेक्ट्रोड का, ये गिरता जा रहा है। लेकिन क्या ये जो मेल्ट हो रहा है नीचे, सिर्फ ये ये जो मोल्टन मेटल इलेक्ट्रोड से आ रहा है? बोला नहीं, इसमें दोनों मेल्ट होता है। तो आपको क्या करना है कि पहले चीज को प्रैक्टिकली समझना है, तो हम आपको प्रैक्टिकली पहले समझाते हैं और इस चीज को ध्यान में रखते हुए जो अभी आप कर रहे हो, इस चीज को ध्यान में रखते हुए आपको ध्यान रखना है कि कैसे करें। बोला सर क्या कैसे करें?
आप बताइए कि मैंने अगर इस तरह से सोचा कि मेरा जो दो, दोनों तरफ में दो मेटालिक पीस है, ऐसे मेटालिक पीस है, दोनों तरफ में जो मेटालिक पीस है ऐसे मेटालिक पीस है, दोनों तरफ में जो दो मेटालिक पीस है, देखिए ऐसे देखिए ये दो मेटालिक पीस है, इसको हम मेल्ट करते जा रहा है, तो ये जो चीज होगा ऐसे करके इतना एरिया मेल्ट हो जाएगा। सर इतना एरिया मेल्ट हो जाएगा तो आपका देखिए ये इतना वाला पोर्शन का मेटल जो खुद है वो तो मेल्ट हो रहा है, जो आपका ओरिजिनल मेटल है इतना वाला पोर्शन का तो ओरिजिनल मेटल मेल्ट हो रहा है, इतना वाला पोर्शन का तो ओरिजिनल मेटल मेल्ट हो रहा है, जो आपका बोलता है बेस मेटल। कौन सा मेटल इसका नाम होता है? बेस मेटल। तो बाकी जो पार्ट है वो कहां से आया, बाकी ये जो पार्ट है वो कहां से आया? सर ये जो बाकी वाला पार्ट है उसका मेटल आया, ये जो आपका इलेक्ट्रोड मेल्ट होके गिर रहा है उससे। तो ये हिसाब एकदम प्रॉपर होना चाहिए आपके पास, ये हिसाब एकदम खून में घुसा होना चाहिए। अब कभी भी कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो क्लियर कट आपको पता होना चाहिए कि होता क्या है एक्चुअल में। ना होता है कि बेस मेटल का कुछ अमाउंट मेल्ट होता है और ये जो यहां से मेटल गिरता है, ठीक है, यहां से मेटल गिरता है, तो मेल्ट कितना हुआ टोटल? सर जो आपका इलेक्ट्रोड मेल्ट हुआ और जो इसका बेस मेटल मेल्ट हुआ दोनों मिला के मेल्ट हुआ। मान लिया जाए इसका एरिया जो टोटल एरिया आ रहा है 100 मिलीमीटर स्क्वायर, टोटल एरिया आ रहा है 100 मिलीमीटर स्क्वायर, दैट मीन्स ये 100 मिलीमीटर स्क्वायर एरिया, वॉल्यूम नहीं। सर वॉल्यूम कैसे निकालूं फिर? सर वॉल्यूम कैसे निकालूं? एरिया अगर इतना है तो वॉल्यूम कैसे निकालेगा? तो वॉल्यूम निकालने का तरीका होता है कि बताइए आपका इस वर्क पीस कितना इस तरफ में है, कितना ये जो आपका वर्क पीस है वो इस तरफ में कितना है। बोला सर इस तरफ में मान लो ये जो डिस्टेंस है दिस इज एल, तो बताइए आपका वॉल्यूम पता चल रहा है नहीं चल रहा है? शशिकांत आपको वॉल्यूम पवित्र, पवित्र क्या ये आपको एरिया और लेंथ है, मेरा इस तरह में जो लंबाई है वो इलेक्ट्रोड ये जो आपका वर्क पीस जिसको हमने मेल्ट कर वेल्डिंग कर रहा है उसका इस तरह में लंबाई कितना है वो आ रहा है मान लो 250 मिलीमीटर। क्या आप कितना वॉल्यूम ऑफ मेटल मेल्ट हुआ टोटल बता सकते हैं? पवित्रा क्या आप बता सकता है टोटल <coughs> वॉल्यूम ऑफ मेटल आपने कितना मेल्ट किया? सर ए इंटू एल। तो ये जो कॉन्सेप्ट है पहले ध्यान रखिए कि हमें जो टोटल वॉल्यूम है हम पता कर रहे हैं कौन सा टोटल वॉल्यूम, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। टोटल वॉल्यूम जो मेल्ट हुआ है वो कितना हुआ है ना, that is equal to area into L. So area मेरा 100 मिलीमीटर स्क्वायर है, एल मेरा 250, 250 मिलीमीटर है, तो कितना वॉल्यूम होगा 250 मिलीमीटर है। सर इसका मतलब आपका 100 इंटू 250, 25,000, 25,000 मिलीमीटर क्यूब मेटल आपका मेल्ट हो रहा है।
लेकिन क्वेश्चन को घुमाता है। कैसे घुमाता है? आप बोलेगा नहीं नहीं, मेरा जो वेल्डिंग होके जा रहा है, इस वेल्डिंग का जो स्पीड है, आप बात को घुमा घुमा रहा है, एग्जामिनर घुमा रहा है कि सर इस तरफ में जो मेल्ट होके जा रहा है उस वेल्डिंग का स्पीड है that is equal to 10 millimetre per second. बताइए आप एग्जामिनर खेला अभी आपके साथ, बोल रहा है कि इस तरफ में जो मैं वेल्डिंग करके जा रहा हूं वो जा रहा हूं 10 मिलीमीटर पर सेकंड में। मुझे बताइए आपको एक सेकंड में कितना वॉल्यूम का मेटल चाहिए? पवित्रा, अमरदीप, अमरदीप, बाबलू, बताइए कितना चाहिए मेटल? सर एक सेकंड में इस तरफ में वो 10 मिलीमीटर जाएगा, दो सेकंड में और 10 जाएगा, तीन सेकंड में और 10 जाएगा, तो आपका हो जाएगा यहां पे क्या, यूनिट टाइम में जो मेटल मेल्ट करना है आपको, <clears throat> यूनिट टाइम में जो मेटल मेल्ट करना है वो कितना होगा सर? यहां पे नाम हो जाएगा, अभी क्या हो रहा है, वॉल्यूम पर यूनिट टाइम, ठीक है, वॉल्यूम, मेटल का जो वॉल्यूम फ्लो रेट होगा, तो metal melted per unit time. अब हो रहा है सर, इसका मतलब एरिया इनटू वेलोसिटी आ जाएगा, तो ये आपका 100 मिलीमीटर स्क्वायर है और वेलोसिटी आपका 10 मिलीमीटर पर सेकेंड है। इसका मतलब सर मुझे 1000 मिलीमीटर क्यूब पर सेकेंड में मेटल को मेल्ट करना है। <clears throat> पहले बात क्लियर कर ले। तो क्वेश्चन ये दोनों टाइप का होता है, एक होता है कि भाई तुम्हारा वेल्डिंग का स्पीड कितना है, और एक होता है कि तुम्हारा मेटल जो मेल्ट हो रहा है उसमें पर यूनिट टाइम में कितना मेटल मेल्ट हो रहा है। आप एक एग्जामिनर दूसरा खेल खेलेगा, बोला देखो मुझे ना एक मिलीमीटर क्यूब मेटल को मेल्ट करने के लिए 10 जूल एनर्जी चाहिए। कितना बोल रहा है? अगर एक मिलीमीटर क्यूब मेटल को मेल्ट करना है 10 जूल एनर्जी चाहिए, तो आपका जो मेल्टिंग के लिए हीट रिक्वायरमेंट है, ठीक है, मेल्टिंग हीट, तो उसके लिए बोल रहा है 10 जूल पर मिलीमीटर क्यूब। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है सर? यूनिट मिली मतलब एक मिलीमीटर क्यूब अगर मेटल को आप मेल्ट करना चाहते हो तो आपको 10 जूल हीट देना पड़ेगा, ये सीधा बात है। अब मुझे बताइए कि आप यहां पे कितना हीट देंगे, यहां पे कितना हीट देंगे बताइए, कितना हीट देंगे अमरदीप, कितना हीट देंगे बाबलू, पवित्रा, अमरदीप, शशिकांत, एवरीबॉडी बताइए कितना हीट देंगे सर? एक मिलीमीटर क्यूब के लिए 10 जूल, आपने इतना मिलीमीटर क्यूब बनाना चाहते हो तो सीधा हो जाएगा दैट इज हमें जो हीट गिवन होगा two five twenty five thousand millimetre cube था। देखो यूनिट बताता है कि हमें यूनिट बताता है मुझे मल्टीप्लाई करो। क्यों बता रहा है टेक्निकल वेब सीरीज, क्यों बता रहा है? नहीं, आप गलत बता दिया टेक्निकल वेब सीरीज। ये इतना मिलीमीटर क्यूब है into 10 joule पर मिलीमीटर क्यूब है, तो क्या आपको यूनिट बता रहा है कि ये मिलीमीटर क्यूब को काटने के लिए तुमको मल्टीप्लाई करना है? मतलब आपने इतना मिलीमीटर क्यूब मेटल को मेल्ट किया, इसके लिए मुझे इतना जूल एनर्जी चाहिए। लेकिन अगर हमने इतना वॉल्यूम फ्लो है तो इसको मल्टीप्लाई करके देखिए क्या आ रहा है सर, ये आ जा रहा है, ये आपका 1000 मिलीमीटर क्यूब था इनटू आपका 10 जूल पर मिलीमीटर क्यूब है। देखो यूनिट खुद बता रहा है इतना मिलीमीटर क्यूब पर सेकेंड था, इतना मिलीमीटर क्यूब पर सेकेंड था, तो इसके साथ 10 जूल पर मिलीमीटर क्यूब जब किया तो आपका मिलीमीटर क्यूब के साथ मिलीमीटर क्यूब काट के आंसर क्या आ रहा है सर, जूल पर सेकेंड मारा है। तो आपका यहां पे लग जा रहा है पावर, क्योंकि जूल पर सेकेंड किसका यूनिट हो जाता है, पावर। तो अब ये आपका 1000 के साथ और 10 मल्टीप्लाई 10,000 इतना आ जाएगा जूल पर सेकेंड। पहले इस चीज को खोबड़ा में घुसाए कि अगर आपको टोटल वॉल्यूम मेल्ट करना है इतना जूल एनर्जी चाहिए, लेकिन अगर आपका ऐसे चीज होता है तो इसके चक्कर में इतना जूल पर सेकेंड मतलब क्या होता है सर, जो जूल पर सेकेंड होता है उसी का नाम होता है वाट। तो इतना वाट आपको एनर्जी का रिक्वायर, पावर का रिक्वायरमेंट होगा, इतना वाट आपका पावर का रिक्वायरमेंट। यस रवनीत, मतलब खतरनाक खेल है कि एग्जामिनर यूनिट के साथ इतना खेलता है और बच्चे का उसी से परेशानी होता है। मंडल बोलता है सारा यूनिट पुट कर दो, आपका परेशानी खत्म। मतलब ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, <clears throat> ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको यूनिट के साथ, यूनिट के साथ खेल खेलना है और सारे यूनिट पुट कर देना है, सारे यूनिट आपको पुट कर देना है। अब सवाल होता है कि देखिए मैंने इसके लिए जो करंट यूज किया एंड वोल्टेज यूज किया, ध्यान से देखिए, मैंने जो करंट यूज किया एंड वोल्टेज यूज किया वो कितना है सर। हमने वोल्टेज यूज कर रहा है 100 वोल्ट, वोल्टेज यूज कर रहा है 100 वोल्ट। जैसे बोला कि हमने जो इसमें करंट यूज किया, वोल्टेज यूज किया, voltage that is equal to 100 volt हमने यूज किया, एंड जो करंट यूज किया दैट इज इक्वल टू 2000 एम्पियर। अब लोचा शुरू, ये आपका दूसरा तरफ का हिसाब है। एक आप इस तरफ से हिसाब कर रहे थे फ्रॉम दिस साइड, कितना मेटल मेल्ट होगा, कितना मेटल का हीट लगेगा। अब दूसरा हिसाब आता है कि भाई तुमने तो जो इलेक्ट्रिकल पावर दिया वो कितना है, तब जाके होता है इलेक्ट्रिकल पावर।
That is equal to V into I. हम बचपन से पढ़ते हैं, इसका बहुत सारा फॉर्मूला आता है, V इंटू आई होता है, आई स्क्वायर आर होता है, बचपन में पढ़े थे भाई, ये V equal to I R होता है ना, इसलिए आई स्क्वायर इंटू आर होता है, that is equal to V square by R होता है, मतलब आपका जो आई है वो V बाई आर होता है, इसके चक्कर में V स्क्वायर बाई आर होता है। तो ऐसे करके आप पता कर रहे हो कि सर अगर मेरा 100 वोल्ट है और मेरा, अ, 2000 एम्पियर आपका करंट जा रहा है, तो इसका मतलब, इसका मतलब मुझे, मुझे जो इलेक्ट्रिकल पावर मैं दे रहा हूं वो दे रहा हूं दैट इज इक्वल टू 100 इंटू 2000 इतना वाट। मतलब क्यों सर? ना आपका पावर है और दोनों ऐसा यूनिट है, वोल्ट भी ऐसा यूनिट है और एम्पियर भी ऐसा यूनिट है, तो आंसर आ जाएगा इतना वाट। तो इतना वाट आपने हीट सप्लाई दिया, पहले बात को समझे सोमदेव, इतना वाट आपने हीट सप्लाई दिया। अगर आपको पूछा जाए कि क्या जितना हीट आप देते हो क्या उतना मेटल को मेल्ट करने में लग जाएगा? आप लोग लॉजिक से बताइए कि इलेक्ट्रिकल पावर मतलब आपने जो इलेक्ट्रिकल पावर दिया पूरा के पूरा हीट बनेगा क्या? मतलब बनेगा भी, पूरा के पूरा हीट हमें मिलेगा क्या? पूरा के पूरा हीट हमें मिलेगा क्या? बोला सर क्यों नहीं मिलेगा, मैंने हीट बना रहा हूं क्यों नहीं मिलेगा? आपका दिल का अरमा होगा सर मैं तो हीट बना रहा हूं क्यों नहीं मिलेगा। तो आप यहां से वेल्डिंग को ढंग से देखिए, <clears throat> जब वेल्डिंग किया जाता है तो उसके केस में ये जो पूरा हीट पैदा हो रहा है, क्या एटमॉस्फेयर में कुछ हीट नहीं जा रहा है? कुछ हीट ऐसे इधर उधर भाग नहीं जा रहा है? बोला हाँ भाग तो जा रहा है। जब वेल्डिंग करते हो तो क्या चारों तरफ में कुछ हीट भाग नहीं जा रहा है? मतलब भाग जा रहा है। इसका मतलब पूरा ये जो मेटल है, मेटल को पूरा हीट मिलने वाला नहीं है। तब जाके इसका नाम होता है हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी। बोला सर मेरा ना हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी 50% है। कितना बोल रहा है? हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी 50%, मतलब ये जो आपका इलेक्ट्रोड, ये जो आपका मेटल, दोनों मिला के जो हीट मिलेगा, <clears throat> ठीक है, टोटल हीट जो आपको मिलने वाला है मेटल को, मतलब ये बेस मेटल को और इलेक्ट्रोड को दोनों मिला के होगा। जो हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी होता है मेटल को और बेस मेटल को दोनों मिला के होगा, क्योंकि हीट जो लॉस हो गया हमें उससे मतलब होता है कि भाई यहाँ पे मेरा 50% ही हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी आ रहा है, तो यहाँ पे इसको बोलता है हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी। जो हीट ट्रांसफर का एफिशिएंसी है वो बोल रहा है मेरा कितना ना, हीट ट्रांसफर है 50%। अगर हमारा 50% बोल रहा है तो बताइए कितना हीट मेटल को मिला। वो दोनों मिला के, मेटल में दोनों आएगा, बेस भी आएगा और इलेक्ट्रोड भी आएगा। मेटल को मुझे कितना हीट मिला सर? मेटल को जो हीट मिला टू द मेटल, जो मेटल को हीट मिला वो कितना मिला, इतना बड़ा नहीं लिखा लोग, तो ये जो देखा जा रहा है उसको जो हीट मिला वो कितना मिला सर? वो आपका इलेक्ट्रिकल जो पावर पैदा हुआ था उसका 50%, तो ये आपका 100 इंटू टू हंड्रेड इंटू 0.5 इतना वाट आपको हीट मिला। किसको? मेटल को। इतना वाट हीट मिला मेटल को। लेकिन जितना वाट हीट मिला, ठीक है, किलो नहीं करूंगा मोहम्मद, क्योंकि उसमें किलो में लोचा पैदा होता है, हम किलो नहीं करेंगे ऐसा यूनिट। अब बात हो रहा है कि सर इतना हीट जो मिला, क्या सारा हीट मेटल को मेल्ट करने में ही लगा? सवाल यहां आ गया, सारा हीट मेटल को मेल्ट करने में ही लगा। तो आपको एक बार और एक बार वीडियो दिखाता हूं, आप देख के बताइए कि जो हमने हीट पैदा कर रहा है मेटल को जो मिल रहा है, क्या पूरा हीट मेटल को सिर्फ मेल्ट करने में लगा? क्या कंडक्शन होके नहीं जाएगा हीट? इस तरफ में कंडक्शन होके नहीं जाएगा? क्या इधर में कंडक्शन होके हीट नहीं जा रहा है? क्या बेस मेटल में कंडक्शन होके हीट नहीं जा रहा है? बोला जा रहा है। इसका मतलब आप जो मेल्टिंग कर रहे हो उसका एफिशिएंसी आपका कितना हो रहा है, मेल्टिंग कर रहे हो उसका एफिशिएंसी कितना हो रहा है। सवाल यहां पाया जाएगा कि बताइए इसका मेल्टिंग एफिशिएंसी कितना है, क्योंकि आपका भी पता चल चुका है कि भाई मुझे मेटल को सिर्फ मेल्ट करने के लिए, सिर्फ मेल्ट करने के लिए मुझे इतना वाट एनर्जी चाहिए, मुझे मेटल को जितना मेटल मेल्ट करना है इतना वाट मुझे पावर चाहिए। मेटल को अगर सिर्फ मैं मेल्ट करना चाहता हूं जितना आपके चाहिए एक यूनिट टाइम में, इतना मुझे तो एनर्जी, इतना वाट मुझे हीट को हीट मेल्ट करने में लगा, जबकि मेटल को इतना मिला। तो बताइए फिर बाकी कहाँ गया? सर बाकी आपका मेटल में वो कंडक्शन होके चला गया, मेटल में कंडक्शन होके चला गया। तो बताइए इसका मेल्टिंग एफिशिएंसी कितना आपको दिखाई दे रहा है? सर जो मेल्टिंग एफिशिएंसी होता है आपको एक <clears throat> दस हजार वाट का आपको रिक्वायरमेंट था मेल्टिंग करने का, लेकिन उसके लिए मेटल को आपने कितना हीट दिया? मेटल को दे दिया hundred into two hundred into zero point five, इतना वाट आपने दे दिया, तो वाट वाट का तेल निकल गया। इसलिए मैंने बोला था किलो वाट नहीं करूंगा, इसलिए मैंने बोला था किलो वाट नहीं करूंगा। तब पता चला सर इसके हिसाब से हमारा एक जीरो कट गया, दो जीरो कट गया, तीन जीरो कट गया, चार जीरो कट गया, सारा जीरो का तेल ही निकल गया, <clears throat> चारों जीरो कट गया, नीचे पॉइंट वन इंटू टू है, तो पॉइंट वन इंटू टू है मतलब कितना रहा है एफिशिएंसी, कितना रहा है वन थाउजेंड। हाँ दो हज़ार एम्पेयर लिया था, अच्छा ओ, तब तो 2000 होगा, कोई बात नहीं। अगर 2000 एम्पियर लिया था उसके चक्कर में आपका कितना होगा, यह होगा 2000 होगा, तो इसके चक्कर में 2000 होगा, नीचे और एक जीरो रहेगा, तो उसका मतलब होगा दैट इज 0.1। तो मतलब आपका 0.1 क्या, ये परसेंट नहीं है बेटा, 0.1 रेशियो है। 0.1 तुम्हारा रेशियो है, परसेंट नहीं है। परसेंट गलत बोल दे रहा हूं क्योंकि मैंने रेशियो किया। अगर कभी धरती में किसी को परसेंटेज करना है तो उसको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसके बाद आपको अगर परसेंटेज करने का बात करना है, इंटू करके 100 करोगे तब जाकर होगा परसेंटेज। और रेशियो किया था मैंने, तो इसका हो जाएगा 10%। कितना रहा है, 10%। मतलब आप देखो कि जो आपका हीट आपने पैदा किया, हीट आपने पैदा किया, वो हीट का, वो हीट का ओनली 10% आपका क्या हो रहा है उसमें जा रहा है। देखो 0.1% नहीं है, 0.1 हमारा एवरेज, 0.1 हमारा रेशियो आया था, ये 10,000 था और इसमें जब मल्टीप्लाई किया तो हमारा 0.1, तो इसमें जो है 0.1 था तो रेशियो तो इंटू, अ, 10 किया, अ, 100 किया, 100 करने से 10% हीट हमारा उसमें गया, तो 90% फिर कहाँ गया सर, वो आपका कंडक्शन। तो खोबड़ा में बात घुसा क्या हिसाब किताब, पूरा पूरा हिसाब किताब आपका खून में घुसा कैसे होता है? तो यहाँ पे आपको जो हीट है वो कहाँ जा रहा है पता होना जरूरी है। जो इलेक्ट्रिकल पावर हम देता है पूरा के पूरा हीट में कन्वर्ट होता है, लेकिन वो हमें मेटल को नहीं मिलता है। अब यहाँ पे मेटल मतलब दोनों ही है, बेस मेटल भी है और आपका जो इलेक्ट्रोड है उसमें वो भी है, बेस मेटल भी है, इलेक्ट्रोड दोनों है। एंड आपका जो मेल्टिंग हुआ उसका एफिशिएंसी की कैसे निकाले सर, मेल्टिंग का एफिशिएंसी निकालने के लिए आपका मेल्टिंग करने के लिए कितना वाट चाहिए और इसका कितना आपने दिया, उस तरह से जुगाड़ लगता है। अब सवाल है <clears throat> फिर, अ, आपके नोट्स वाले क्वेश्चन इनफ, ईएससी के लिए ऑल पीओक्यू करना चाहिए, जा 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 वा ईएससी। अच्छा देखो ये क्वेश्चन का हमने, अ, कर दिया यहाँ तक, उसके बाद इसके नेक्स्ट पार्ट में बताता हूँ। बिफोर गोइंग टू दैट इसका सवाल है कि सर ईएससी के लिए पी, पी वाई क्यू करना चाहिए या फिर आपके नोट्स वाले क्वेश्चन इनफ। ठीक है, मेरा नोट वाले क्वेश्चन में क्या है आपको पता है क्या, पहले बताइए। उसके बाद तो दूसरा बात शुरू होता है कि मेरा नोट में क्या क्वेश्चन है क्या आपको पता है, what type of questions are there. अगर आपको पता है तो फिर हम बात करें ना, मतलब आपने एक भी, अ, नोट खोल के देखा नहीं, ये इंडिकेट करता है आपने एक भी को नोट खोल के देखा नहीं। ठीक है, मंडल्स दीनी इलाही विथ थ्योरी प्लस, पहले ध्यान रखिए, दीनी इलाही theory plus questions from GATE IES। आप सिर्फ IES का बात कर रहे हैं ना, GATE का भी है, IES का भी, IAS का भी है, इसरो का भी है, डीआरडीओ का भी है, स्टेट का पीएससी का भी है, पीएसयूज का भी है।
मतलब हम, और इसमें कैसे है, विथ सॉल्यूशन है, विथ सीक्वेंस है। तो आपने इसका मतलब एक नोट भी खोल के नहीं देखा कि मंडल का नोट में है क्या। मंडल का दीनी इलाही जो बोलता है, हर क्वेश्चन जो दीनी इलाही से आ जाता है, क्यों आ जाता है? एग्जामिनर किससे कॉपी करेगा? दुनिया में चाहे कोई भी एग्जामिनर है, क्वेश्चन तो कहीं ना कहीं से उठाएगा ना। कहाँ से उठाएगा? GATE का पीवाई क्यू उठाएगा, ईएस का उठाएगा, आईएएस का उठाएगा, इसरो का उठाएगा, डीआरडीओ का उठाएगा। जो इस धरती में जितना क्वेश्चन था सारे को हम सीक्वेंस में करके डाल के रखा है। जैसे अगर Welding ही देखेंगे, बोला पीवाई क्यू करूंगा, ठीक है, ये होता है प्रॉब्लम, क्योंकि आधा स्टूडेंट को आज के ज़माने में पता ही नहीं है कि मंडल का नोट मतलब उसका नाम दीनी इलाही क्यों है। बताइए दीनी इलाही क्यों है? क्योंकि ऐसा जो मटेरियल है जिसमें एवरीथिंग ऐड कर दिया गया, एवरीथिंग मतलब एवरीथिंग। जैसे मान लो आपका Welding का ही मैं नोट दिखाता हूं, Welding खुल जा, हाँ, तो इस Welding का जब नोट देखेंगे तो उसी में आपको दिखेगा कि क्या क्या है। सर इसमें थोड़ा सा बड़ा करता हूं, नहीं तो सबको, अ, उसमें दिखेगा नहीं। देखिए <clears throat> इसमें क्या क्या है ना, पहले हम थोड़ा सा थ्योरी पढ़ाएंगे जो थ्योरी का रिक्वायरमेंट है, फिर आ गया आईएएस का क्वेश्चन, फिर जो है जैसे ऐसे चला गया, फिर आ गया GATE का पीआई का क्वेश्चन, पीआई ब्रांच का, प्रोडक्शन इंडस्ट्री का ब्रांच का क्वेश्चन, फिर जैसे ही चला जाएगा थोड़ा सा, मतलब जो जो थ्योरी है, जो थ्योरी से क्वेश्चन आता है, पहले तो हम थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बनाए तब ना क्वेश्चन आएगा, बट उसी के अंदर अंदर भी जो क्वेश्चन आ जाता है वो भी दे दिया गया। ये आईएएस का है, ये GATE का है, ये आई GATE का है, GATE का है, आईएएस का है, फिर आपका GATE का है, आईएएस का है, इसके बाद सिविल सर्विस का है, सिविल सर्विस का है, आईएएस का है, ठीक है, आईएएस का, ये आईएएस का है, आईएएस का है। उसके बाद जैसे ही, अ, इसमें क्वेश्चन में गया तो उसके बाद जैसे डिफिकल्टीज हो गया, फिर आईएएस का है, फिर इसका मतलब जो क्वेश्चन जहां जहां से दुनिया में आता है उसी टॉपिक में उसको घुसाया गया। Not only this, mechanical PI का भी है। तो इसलिए जब आपका जैसे आर्क Welding पढ़ने शुरू, पढ़ना शुरू किया, आर्क Welding का पहले पहले थ्योरी पढ़ा दिया कि जो थियोरिटिकल चीज़ है उसमें पहले जैसे थ्योरी पढ़ा दिया, उसके बाद शुरू हो जाएगा सारे क्वेश्चन, ठीक है, जैसे हो जाएगा उसमें उसी कॉन्सेप्ट से जो जो अभी तक हमने कॉन्सेप्ट पढ़ाया उस जे डब्ल्यू एम का क्वेश्चन है, जूनियर मैनेजर का क्वेश्चन है, ठीक है, आपका इसमें, अ, GATE 2022 का आ गया ना, जैसे बोला 22, 23 जहां से क्वेश्चन आया मंडल का नोट से आता है, कभी भी इसका बाहर नहीं जाएगा और सारे मंडल का नोट का ही होता है। और एग्जैक्टली वो क्वेश्चन आपको सामने दिखेगा, इसके पीछे दिखेगा, इसका सामने दिखेगा, इसका बाहर दिखेगा, सेम क्वेश्चन, सिमिलर क्वेश्चन अभी हमने क्वेश्चन करा रहे थे इसी टाइप का भी आपको दिखेगा। तो मतलब आप जो सोच रहे हो, आप जिस तरह से सोच रहे हो, आईएएस का प्रीलिम्स का भी है, ठीक है, मेंस का भी है, GATE का मेंस का भी है, तो I I F S Indian forest service का भी है। <clears throat> मतलब क्या है, कि आप बोल रहे हो कि क्वेश्चन में बोल रहा है सफिशियंट, <laughs> ठीक है भाई, तुम तो दीनी इलाही कभी देखा ही नहीं। तो ये दीनी इलाही एक ऐसा मटेरियल है जिसमें ऑल कॉन्सेप्ट रहता है, ऑल थ्योरीज रहता है। इसके कारण दीनी इलाही का मार्केट वैल्यू क्या है दिखाता हूं आपको। दीनी इलाही का मार्केट वैल्यू है, जैसे आपने S K MONDAL लिखोगे, ठीक है, जैसे आपने S K MONDAL लिखोगे तो आपको S K MONDAL कौन है उसके बारे में जरूरत नहीं है। S K MONDAL लिखोगे आप ऐसे जहां भी देखोगे दुनिया में जितना भी ऐसे, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का वेबसाइट है, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम का वेबसाइट में आपको देखने को मिलेगा। और ऐसे नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज करते जाना, नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज करते जाना, ऐसे 200 से ज़्यादा वेबसाइट है जहां पे मेरा मटेरियल लोगों ने डाउनलोड करता रहता है, ठीक है, जितना भी है। आप S K MONDAL करते जाओ तो आपको जहां भी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, जैसे जहां जो भी वेबसाइट देखोगे उस वेबसाइट में मेरा मटेरियल मिलता है। तो this is the main thing कि S K MONDAL का क्यों इतना ज़्यादा मार्केट वैल्यू है, क्योंकि हम वो चीज़ बना रखा है जो दुनिया में कोई नहीं बना पाया आज तक। पूरा दुनिया में सब लोग प्रयास तो किया, आज तक कोई नहीं बना पाया इस लेवल का मटेरियल, ठीक है। जब मैंने मैथमेटिक्स बनाया हूँ, कोई बना के तो दिखाए, <laughs> ठीक है। जो आपका जो सारे सब्जेक्ट जो मैं यहाँ पे मार्केट में लेके आता हूँ वो दुनिया में पहले मैं बनाता हूँ, उसके बाद सब लोग कॉपी करता है। मेरा ही मटेरियल से क्वेश्चन उठा के उसका नाम देगा, अ, DPP, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, ठीक है, ऐसा ऐसा नाम देगा। मेरा ही क्वेश्चन का उठा उठा के उसका नाम देगा वर्क बुक, ऐसे ऐसे क्वेश्चन मेरा ही है, सारा मेरा ही सेट का होता है, क्योंकि सबको पता है कि मंडल का सेट में जो क्वेश्चन है उससे ज़्यादा इस धरती में नहीं होता है, तो इस धरती में ही नहीं है। और वो बोल रहा है ये, ये इसका PYQ कर लूँ क्या, मतलब आपने देखा ही नहीं। तो it is very pathetic to know कि गूगल में भी तो सर्च करके देख लो S K MONDAL के बारे में चाहिए, अभी तो चैट जीपीटी आएगा उसमें पूछ के देख लो, <laughs> चैट जीपीटी को पूछ के देख लो कि क्या बोलता है, चैट जीपीटी को पूछ के देख लो। तो उसके चक्कर में जो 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 मटेरियल है आपका दुनिया में जिससे पूछने का इच्छा है आप पूछ के देख लो, गूगल को पूछ के देख लो, चैट जीपीटी को पूछ के देख लो, दुनिया में जिसको पूछ के पूछने जाओगे हर आदमी को, हर आदमी जो है, जैसे चैट जीपीटी को पूछ के देखो तो वो भी बोलेगा मंडल के बारे में। और बाकी जो आपका जो जिसका प्यार है जिससे आप उसको पूछ के देखो, देखोगे होगा नहीं फिर, ठीक है। देखता हूं, हाँ खुल गया। इसमें लिख दो हुई S K MONDAL. जैसे आप लिखोगे who is S K MONDAL, ChatGPT आपको बताता रहेगा कि S K MONDAL के बारे में क्या-क्या उसको जानकारी है।
Respected name among the engineering aspirant India, he is the educator, mentor and founder of the online coaching institute of the called S K Mondal online. अब S K Mondal coaching आ गया, study material. Actually online coaching जो है वो आपका बता रहा है क्योंकि, अ, ए आई जो, इन ए आई यूज़ कर रहा है, ठीक है, वेयर, अ, कंप्लीटेड, क्योंकि इसका जो है कि ऐसा जुगाड़ आता है, ऐसा जुगाड़ आता है, ठीक है, कि इसमें टीचिंग स्टाइल, इसमें क्या होता है कि जो एआई है वो हमेशा डेटा लेके आ रहा है मंडल। आप मंडल के बारे में तो इतना कुछ लिख दिया, लेकिन आप आपका कोई और एडुकेटर के बारे में लिख के देखो, चैट जीपीटी कोई आंसर ही नहीं देगा, क्योंकि ये सब जो मटेरियल है जितना भी दुनिया में पड़ा हुआ है वो S K MONDAL का है। वहाँ से कभी जो जिसको जो इच्छा है वो डेटा लिख के रखा है, एंड एआई वहाँ से उठाता है डेटा, उठा के बताता है कि देखो S K MONDAL के बारे में अगर जानकारी आपको चाहिए कि ये वाला मिल जाएगा, GATE का, IES का, कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करना होता है वो बताता रहता है। तो आप मेरे हिसाब से सारे बात बता दिया। अब मुझे मेरा क्वेश्चन मैं वापस आता हूँ, मुझे बताइए <clears throat> अगर आपको पूछा जाए कि ये जो मेरा लंबाई था, इसका पहले याद क्या किया था हमने कि मैंने माना था ये 250 मिलीमीटर लंबाई है, इतना अगर मिलीमीटर लंबाई है कितना टाइम में वेल्डिंग होगा बताइए। अब आपको कैलकुलेट करके बताना है कितना टाइम वेल्डिंग होगा, बताइए। मेरा जो टोटल वॉल्यूम है ए इंटू एल है, तो इतना मिलीमीटर क्यूब है, तो आपने पता किया था इस मेटल को मेल्ट करने के लिए जितना हमें मोल्टन मेटल का रिक्वायरमेंट है उसको मेल्ट करने के लिए इतना जूल मुझे एनर्जी चाहिए। और आपको मैं पूछ रहा हूं कि मुझे बताइए कितना आपका, कितना आपका टाइम लगेगा, how much time required. Pavitra, Pavitra ने बोला 25 सेकंड होगा, पवित्र ने बोला 25 सेकंड होगा, बाकी लोग बताओ। दोनों क्वेश्चन हो सकता है कि भाई मेरा ये जो वर्क पीसेस का लंबाई है 250 मिलीमीटर, तो मुझे ये एरिया 100 मिलीमीटर स्क्वायर एरिया को मेल्ट कर करके जाना है, तो मुझे बताइए कि कितना टाइम लगेगा सर। वो सब आप 100 मिलीमीटर स्क्वायर इंटू एल करके पता कर लिया भाई इतना मिलीमीटर क्यूब आपको मोल्टन मेटल चाहिए, और उसको मेल्ट करने के लिए इंटू टेन, ट्वेंटी फाइव इंटू टेन इतना जूल आपको एनर्जी चाहिए। और आपका जो हीट ट्रांसफर होके मेटल को मिला एंड आपको पता चल गया उसका मेल्टिंग एफिशिएंसी 10% है, पहले ध्यान रखिए, अभी आपको पता चल गया मेल्टिंग एफिशिएंसी 10% है, तो मेटल को मेल्ट करने के लिए, पहले ध्यान से देखिए, मेटल को मेल्ट करने के लिए ओनली 10% एफिशिएंट है, तो आपका जो हीट ट्रांसफर हुआ था मेटल में जो हीट ट्रांसफर हुआ था उसका 10%, प्रशांत, अ, प-, अमन, अमनदेव, अमरदेव, उसका 10% आपका काम करेगा मेटल मेल्ट करने के लिए, क्योंकि 10% आपने मेल्टिंग एफिशिएंसी निकाल लिया। इसके बाद आप बोलोगे सर देखिए कि आपका जो मेटल को मेल्ट, मेटल मिला था उससे for melting, for melting only 10% heat, uh, heat available, मतलब आपका ये जो इतना हीट मेटल को मिला था उसका 90% तो कंडक्शन होके चला गया, अब बचा आपका जो 10%, तो ये जो आपका वैल्यू है उसका 10%, ये जो वैल्यू है उसका 10% मेल्टिंग के लिए लगेगा। तो बोले सर फॉर मेल्टिंग हमें जो हीट मिला कितना मिला, फॉर मेल्टिंग जो हीट मिलेगा 100 इंटू 2000 इंटू 0.5, ये तो मेरा हीट पूरा मेटल को मिला था, लेकिन उसका 10%, ओनली 10%, 10% मतलब 10 बाई हंड्रेड, ओनली 10%, इतना हीट जो है हमें किसको मिला सर, इतना वाट हमारा मेटल को मेल्ट करने के लिए मिल रहा है। पहले खोपड़े में घुसे कि भाई हमने जो मेटल को पूरा हीट दिया वो पूरा हीट हमारा, हमारा कभी भी मेटल को मेल्ट करने में नहीं जाएगा, उसका ओनली 10% जा रहा है मेटल को मेल्ट करने के लिए, ओनली 10% है जो मेटल को मेल्ट करने के लिए जा रहा है। सर अगर हमने 10% को काटे तो इसका एक जीरो काट जाएगा, 10% को काट दिया, तो इसमें पता चल रहा है सर इसका मतलब होता है कि आपका कितना, कितना आ रहा है सर, यहाँ पे 100 और 200 के साथ पॉइंट फाइव और 100, सर आपका 10,000 जो है वाट ये मिल रहा है मेटल को मेल्ट करने के लिए। मतलब एक सेकंड में आप सिर्फ 10,000 जूल हीट दे सकते हैं फॉर मेल्टिंग। आपने हीट बहुत दे रहे हो लेकिन मेल्टिंग के लिए मुझे कितना मिल रहा है, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ये पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हंड्रेड इंटू हंड्रेड वाट, इतना ही मुझे मेल्टिंग के लिए मिल रहा है। अब आप बोल रहे हो कितना हीट आपको चाहिए सर, ना हीट मुझे चाहिए इतना 25,000 इंटू टेन, तो हीट का रिक्वायरमेंट है 25,000 इंटू टेन। तो आप बोलोगे सर इसका जो टाइम रिक्वायरमेंट होगा वो खुद ही बता रहा है कि आपका 25,000 इंटू टेन इतना जूल है और डिवाइडेड बाय ये आपका 10,000 इतना जूल पर सेकेंड है। बोला सर ऐसे कैसे, वाट का मतलब क्या है, जूल पर सेकेंड है कि नहीं? तो आपको कैसे पता चला है डिवाइड करना है सर, आपको कैसे पता चला डिवाइड करना है? टाइम का यूनिट सेकेंड होता है, टाइम का यूनिट सेकेंड होता है, इसलिए जूल होगा, जूल पर सेकेंड होगा तो हमारा सेकेंड आ जाएगा आंसर। क्योंकि कभी भी दुनिया में वन बाई वन बाई टू ये आपका बेसिकली टू है, तो बाई बाई दो बार आ जाता है तो टू हो जाता है, मतलब बाई बाई दो बार आ जाता है तो आ जाता है। इसका जूल जूल बाई सेकंड है, एक सेकंड ऊपर चला जाएगा। तो मुझे एक खुद ही बता रहा है कि भाई तुम्हारा जो ये है इसको डिवाइड करना है, तो जूल के साथ जूल काट गया एंड आपका जो 10,000 था 1 2 3 4 काट दो, 1 2 3 4 काट दो, sir 25 second is the answer and every one is current correct. I am से सो बहुत खुश हूँ। Pavitra you are correct, Amardeep you are also correct, Pavitra volume dot volume flow rate time हो गया, ठीक है, और Pavitra you are correct, Raj Ravneet you are also correct, Mohammad Tausif you are also correct. मतलब एवरी वन करेक्ट। क्या आपको एक कैलकुलेशन मेथड, कैलकुलेशन प्रोसीड्योर पता चला?
एक कैलकुलेशन मेथड, एक कैलकुलेशन प्रोसीजर पता चला कि कैसे हमें सोच विचार करना है। बोला हाँ, तो इसका मतलब क्या होगा कि कभी भी, अच्छा आप एक दूसरा जुगाड़ बताता है कि मुझे बताइए यूनिट लेंथ में कितना हीट आपने ऐड किया, मेल्टिंग के लिए नहीं, हीट एडेड। ये सवाल आता है कि इसका यूनिट लेंथ में, यूनिट लेंथ मतलब एक मिलीमीटर में, एक मिलीमीटर में आपने कितना हीट ऐड किया, ये और एक क्वेश्चन आता है। एक मिलीमीटर रोशन, एक मिलीमीटर में कितना हीट ऐड किया बताइए सर। आपने देखिए कि यहां पे 250 जो मिलीमीटर है, 250 जो मिलीमीटर है, उसमें आपने इतना हीट ऐड किया। देखिए ये जो 250 मिलीमीटर है उसमें आपने इतना हीट ऐड किया। अब मुझे बताइए इतना हीट ऐड किया ना, बोला सर इतना हीट तो हमने मेल्टिंग के लिए ऐड किया। ओ हो हो, फिर तो गलत हो जा रहा है, पवित्र गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों भाई, ये तो मेल्ट करने का है, लेकिन मैंने जितना हीट ऐड किया था पूरा मेल्ट किया क्या? मैंने जितना हीट ऐड किया था पूरा मेल्ट किया क्या? बोला नहीं। तो इसका मतलब इसको अगर 250 से डिवाइड कर दोगे तो गलत हो जा रहा है। क्यों भाई, ये तो मेल्टिंग करने का है, मेल्टिंग करना तो ओनली 10% होता है। तब आप बोलोगे सर हमने ना हीट ऐड कर रहे थे, जो हमारा हीट मेटल को मिल रहा था, जो मेटल को मिल रहा था वो मिल रहा था इतना, मेटल को मिल रहा था इतना, इतना वाट, वाट मतलब जूल पर सेकेंड। और मेरा यूनिट टाइम में एक सेकेंड में ये जो भाग रहा था, मेरा वेल्डिंग हो रहा था 10 मिलीमीटर पर सेकेंड, ये दोनों बताता है कि अगर हमने इसको डिवाइड कर देंगे कि हमने जो हीट ऐड किया था टोटल, टोटल हीट जो ऐड किया था, तो मतलब आपका जो एक्चुअल इलेक्ट्रिकल हीट के साथ हीटिंग मेल्टिंग एफिशिएंसी मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो आपको पता चलेगा कि heat added per unit length जो होगा that is equal to electrical heat into electrical power, power heat नहीं power, electrical power into heat transfer efficiency, heat transfer efficiency divided by आपका वेलोसिटी। क्यों सर? आप खुद से देखिए, आप लॉजिक से बताइए कि सर मेरा तो इलेक्ट्रिकल पावर था V इंटू आई, तो आपका V इंटू आई 2000 मेरा आपका इतना था इलेक्ट्रिकल पावर, हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी 0.5, क्योंकि आपका 50% हीट ऐसे ही लॉस हो गया रास्ते में, मतलब इसमें एटमॉस्फेयर में, डिवाइड बाई वेलोसिटी, ये आपका हो जाएगा जूल पर सेकेंड, क्योंकि आपका पावर है ये जूल पर सेकेंड है, और ये आ रहा है 10 मिलीमीटर पर सेकेंड, ये आ रहा है जूल पर सेकेंड, ये आ रहा है 10 मिलीमीटर पर सेकेंड। तो अल्टीमेटली देखा जा रहा है ये आ रहा है 10 मिलीमीटर पर सेकेंड। तो अगर ऐसे देखा जाए कि ये इतना आ रहा है दैट इज इक्वल टू 10 मिलीमीटर पर सेकेंड, तो अब ये दोनों सेकेंड बोल रहा है मैं दोनों सेकेंड काट जाऊंगा तो जूल पर मिलीमीटर हो जाएगा, जूल पर मिलीमीटर हो जाएगा। फिर जाके पता चला सर इसके साथ अगर ऐसे काटे तो ये आपका एक सौ आ जाएगा। क्वेश्चन तो कब से बोलोगे बोलेगा तब ना। तो अल्टीमेटली इसमें कितना आ रहा है सर, इसमें देखा जा रहा है कि आपका जो मिलीमीटर पर मिलीमीटर होगा वो पर मिलीमीटर कितना आएगा ना, आपको इसके काट देने से, इसके साथ टू काट देने से वन हो जाएगा, दिस एंड दिस मिला के वन होता है, और इसको एक काट देंगे हजार आएगा सर दस हजार, तो आपका रहा टेन थाउजेंड जूल पर मिलीमीटर। तो ऐसे करके हिसाब किताब आपको करना है। तो आप बोलेंगे सर ये जो जुगाड़ आपने सिखाया, ये जो जुगाड़ आपने सिखाया उसको यूज किया जाए और यूज करके कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। तो हमारा अल्टीमेटली दिल का आरमा है इसको यूज किया जाए एंड इसको यूज करके कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया जाए। This is required for the, uh, ये। तो आपका जो अल्टीमेटली जो है, अल्टीमेटली जो रिक्वायरमेंट है कि इसको सॉल्व किया जाए, इसको सोच विचार किया जाए, ठीक है। अच्छा, जितना लोगों ने इसमें हमारा दो जगह में एक्चुअली क्लास चल रहा है, एक स्पेशल क्लास है, एक यूट्यूब है, दोनों जगह में क्लास चल रहा है। तो जो बंदा स्पेशल क्लास में देख रहा हो, कोई देख रहा हो, जो बंदा स्पेशल क्लास में देख रहा हो, कोई देख रहा हो, मैंने भी यहाँ पर खोल के देखता हूँ एक बार। तो यहाँ पे जो देखते हो तो उसमें आपका मैसेज जो है उसका स्पेशल क्लास में आएगा, और इसमें आएगा आपका किसमें, आ, इसमें आ जाएगा हमारा यूट्यूब में। तो यूट्यूब में जो क्लास चल रहा है वो आपका स्पेशल क्लास में भी चल रहा है। अब सवाल एक ये पैदा होता है कि कैसे भी करके आप देखो कि क्वेश्चन हम सोच विचार करना शुरू करता है कि एक्चुअल में एक कॉन्सेप्ट जो यूज करके किस किस टाइप का सवाल बनता है, ठीक है।
हम्म, अभी हमारे सामने आ चुका है बहुत सारे क्वेश्चंस एंड हम शुरू करते हैं BARC and ISRO Practice Series। And BARC ISRO जो Practice Series है उसमें हम शुरू करते हैं हमारा Welding का जो कॉन्सेप्ट तब से हमने सुबह से पढ़ रहे थे उसका क्वेश्चन। ठीक है, दिस इज Practice Series। अब पहले क्वेश्चन आपके सामने, two two millimetre thick sheets are spot welded. अब घुस गया किसमें? रेजिस्टेंस Welding में। अब घुस गया किसमें? रेजिस्टेंस Welding में। टू ए है उसमें स्पॉट वेल्डेड, इसमें स्पॉट Welding किया जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करिए, आपको कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया, आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। By flowing a current of इतना एम्पियर फॉर इतना second, the diameter of the electrode is 5 millimetre while the effective resistance is this. Volume of nugget can be treated as a cylinder of height 2 millimeter. The density of the metal is this. Specific energy for melting is this. Calculate the percentage of heat dissipated. Question बोल रहा है सर आपने पढ़ा रहे थे, पढ़ा रहे थे अभी, अ, आर्क Welding का, ये आ गया रेजिस्टेंस Welding का। और जैसे रेजिस्टेंस Welding आता है तो हमारे पास होता है कि भाई तुम बताओ कि diameter of the electrode 5 millimetre है, तो सर इसका एक वीडियो आप क्यों नहीं दिखा देते हैं? क्वेश्चन जो है अभी रेजिस्टेंस Welding का आ गया तो उसका एक वीडियो क्यों नहीं दिखा देता है? तो आपको पहले दिखाता हूं कि Welding में रेजिस्टेंस Welding किस टाइप का होता है और उसमें नागेट्स कैसे बनता है। तो ये आपका रेजिस्टेंस स्पॉट Welding होता है। इसमें ऐसे करके दो इलेक्ट्रोड आता है और ये दो मेटल है, आपका मेटल है, इस इलेक्ट्रोड का जितना डायमीटर होगा उतना डायमीटर का मेटल मेल्ट होके यहाँ पे जमा होता है। हीट तो पूरा में हुआ लेकिन मेल्ट इतना पोर्शन में होगा, बीच में हीट पूरा में होता है बट मेल्ट इतना बीच वाला पोर्शन में होता है। तो आपसे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है उसके चक्कर में मेल्ट हमारा बीच वाला पोर्शन में होता है। देखो जब हमने उखाड़ के देखा, इसको उखाड़ के देखा, देखा इतना पोर्शन मेल्ट होता है जितना इलेक्ट्रोड था। जब भी ऐसे उखाड़ के देखोगे, ऐसे Welding किया, Welding करने के बाद उखाड़ के देखो तो आपको देखोगे जो इलेक्ट्रोड का जो डायमीटर था उतना डायमीटर का एक नागेट बनता है एंड वो ऐसे Welding करता है। ऐसे टाइप का क्वेश्चन दिया गया। तो आपको समझना पड़ेगा कि सर इसका मतलब एग्जामिनर का दिल का आर्मा यहाँ पे इन दिस क्वेश्चन एग्जामिनर का दिल का आर्मा क्या है ना, दिल का आर्मा है कि 2 मिलीमीटर का सीट है आर स्पॉट वेल्डेड। पहले स्पॉट Welding मतलब होता है ऐसे करके Welding कर रहा हो कि ये मेरा 2 मिलीमीटर का एक मेटल है, ये दूसरा वाला दो मिलीमीटर का मेटल है। आप ऊपर से एक इलेक्ट्रोड दिया जो अभी आपको दिखा रहा था, इसका डायमीटर पता है हमें, हमें डी डायमीटर है। नीचे से एक दिया, उसका भी डी डायमीटर है, वो मुझे पता है। ये इलेक्ट्रोड है। आप बोला जा रहा है करंट जो आपने फ्लो किया वो हमें पता है, resistance diameter of the electrode पाँच एम एम पता है, इफेक्टिव रेजिस्टेंस आपका उसका जो, अ, अ, बीच वाला पार्ट है उसका भी पता है, volume of the nugget can be cylinder of height two millimetre and density. तो आपका क्या हुआ, इस ये जो नागेट पैदा हुआ वो कितना सर, नागेट पैदा हुआ इसका ऐसे करके सिलेंडर है और जिसका दो मिलीमीटर हाइट है, तो टोटल तो चार मीटर होना चाहिए, नहीं हमेशा पूरा मेल्ट नहीं होता है, कभी-कभी पूरा मेल्ट होता भी है, बट इसमें जो हाइट दिया that is equal to two millimetre. देखिए इसमें जो हाइट दिया है that is equal to two millimetre, तो ये पता चल रहा है कि यहाँ का हाइट हो जाएगा टू मिलीमीटर और डायमीटर तो उतना ही रहेगा जितना आपका इलेक्ट्रोड है उतना डायमीटर, और बहुत सारे केस में ऊपर तक चला जाता है। तो ये जो पोर्शन है इतना मेटल तो मेल्ट हुआ ना, बताइए ये जो पोर्शन है इतना मेटल तो मेल्ट हुआ। तो अगर हमने सेम कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करें, आप बताओ मोहम्मद, क्वेश्चन आपका पूरा उल्टा है, क्वेश्चन रेजिस्टेंस Welding का है लेकिन कॉन्सेप्ट वही लगेगा। बताइए कितना वॉल्यूम का मेटल आपको मेल्ट करना है, अमरदीप, अमरदीप बताइए कितना वॉल्यूम का मेटल आपको मेल्ट करना है। सर इसका सिलेंडर बोल रहा है ना और डायमीटर डी है, तो सर मुझे जो मेटल को मेल्ट करना है वॉल्यूम ऑफ नागेट, नागेट मतलब वही है, वो खाना में खाने का भी होता है नागेट, बचपन आपने देखा होगा बहुत सारे दुकान में बेचता है नागेट, चिकन नागेट्स, पनीर का, पनीर का भी होता है। यहां पे बोल रहा है कि सर इसका मतलब pi into D square by four into two, pi into D square by four into H, इतना आपका वॉल्यूम ऑफ मेटल मेल्ट करना है। जबकि डायमीटर फाइव मिलीमीटर है तो पाई इंटू पाई इंटू फाइव का square divide by four into height कितना है टू, इतना मिलीमीटर, मीटर नहीं मिलीमीटर। सर इतना अगर सब कुछ मिलीमीटर यूज किया तो इतना मिलीमीटर क्यूब मेटल हमें मेल्ट करना है। पवित्र तो एकदम सर पूरा आंसर निकाल दिया, बट मुझे एक स्टेप बताओ बेटा इसका आंसर कितना आया, जो आपका इसका आंसर है आंसर कितना आया, ठीक है, जो आंसर है वो कितना आया यहां से बताइए।
अमरदीप बोल रहा है सर आपका 7.85, उसमें, उसमें डालना है। अमरदीप बोले सर तो पाई इंटू फाइव का square into two divide by four, twenty five by pi engineering करके आता है thirty nine point two, thirty nine point two seven कर दो सर, ये आ रहा है आपका thirty nine point two seven millimetre cube, thirty nine point two seven इतना मिलीमीटर क्यूब मेटल मुझे मेल्ट करना है। लेकिन लोचा ये है कि यहां पे दे दिया कि seven eight zero zero K G पर मीटर क्यूब, तो इसका वॉल्यूम से मास मल्टीप्लाई करने के लिए, मास निकालने के लिए हमारे पास जो हिसाब होता है सर, मास ऑफ नगेट ये आ जाएगा वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। लेकिन लो प्रॉब्लम ये होता है कि वॉल्यूम तो हमें पता है, डेंसिटी तो कैसे है, यूनिट का तो माप नहीं बचेगा। तब एक मंडल जुगाड़ होता है कि दुनिया में यूनिट को ठीक करने का एक ही तरीका है, एक मिलीमीटर आपका वन बाई एक हजार मीटर होता है, तो एक मिलीमीटर का क्यूब करोगे तो वन बाई एक हजार मीटर का क्यूब हो जाएगा। तब हम पुट करेंगे सर वॉल्यूम आपका thirty nine point two seven है, thirty nine point two seven into one by एक हजार मीटर का क्यूब लो, क्योंकि मुझे मिलीमीटर क्यूब को उड़ा के मीटर क्यूब करना होगा। क्यों करना होगा? क्योंकि क्वेश्चन में मुझे दिख गया कि ये जो लिखा है, ये जो लिखा है seven eight zero zero K G पर मीटर क्यूब, seven eight zero zero K G पर मीटर क्यूब, सर इसका मतलब इसको मिलीमीटर क्यूब से हमारा बात नहीं मानेगा, उसको कर दिया मीटर क्यूब, मीटर क्यूब। अब हो रहा है कि इसको मल्टीप्लाई कर दो इंटू सेवन एट जीरो जीरो, ये हो जाएगा केजी पर मीटर क्यूब। अब मुझे बताइए क्या आपका मीटर क्यूब का तेल निकल गया, मीटर क्यूब खत्म हो गया? बोला सर हाँ, मीटर क्यूब मीटर क्यूब तो खत्म ही हो गया, मीटर क्यूब मीटर क्यूब तो खत्म ही हो गया। तो इसके चक्कर में यहाँ पे जो मीटर क्यूब मीटर क्यूब है वो दोनों खत्म हो गया। फिर आपको मल्टीप्लाई करना है into seven eight zero zero divided by एक दो तीन ten to the power three. Sir इसका वैल्यू आ रहा है कि थ्री पॉइंट जो आपका केजी में आएगा that is equal to three point zero six three into ten to the power minus four इतना केजी। तो आपका कैलकुलेशन क्लियर हुआ? यस, आप करेक्ट बोल रहे हो अमर सोमदीप, यू आर करेक्ट कि yes Somdeep you are correct, Amardeep you are correct, Pavitra you are correct. इतना केजी तो मेरा मेटल एक नगेट का है। आप इधर में बोल रहा है कि देखो बेटा आपका जो मेटल मेल्ट करने का इच्छा है, वो जो मेटल मेल्ट करने का इच्छा है वो होता है 1.4 मेगा जूल पर केजी। ये खुद ही बता रहा है कि मतलब आपका जो हीट का रिक्वायरमेंट है मेल्टिंग करने के लिए, specific energy for melting, melting करने के लिए तुमको 1.4 मेगा जूल पर केजी। तो सर अगर आपने हीट का बात करें, melting heat, melting heat, melting करने के लिए मुझे जो हीट देना है वो कितना है सर? जो आपका मास है वो केजी में है, तो 3.063 into ten to the power minus four into उसका रहा है one point four, one point four mega joule. बोला सर क्योंकि मेगा जूल पर केजी यहाँ बैठा है और यहाँ पे केजी बैठा है, केजी केजी काट के इतना आ जाएगा मेगा जूल, इतना आ जाएगा मेगा जूल। जस्ट इसको इंटू 1.4 करिए तो आपका आ जाएगा इतना, into ten to the power six कर दीजिए, ten to the power six कर दीजिए। सर इसमें जो आंसर आया कि आपका जो रिक्वायरमेंट होगा मेगा जूल में जाके जूल आ जा रहा है कि 428.83 इतना जूल आ रहा है। मेगा जूल को भी हमने निकाल दिया टेन टू the power six, तब जाके इतना जूल आ रहा है, ठीक है, इतना joule. Yes you are correct Pavitra, Somdeep, Ravneet, everyone. आप जाके बोल रहा है सर ये तो आपका काम का हीट है, ये जो आपका आया है ये तो आपका काम का हीट है। आप मुझे बताइए कि काम का हीट अगर ये है तो फिर बेकाम का कितना है, बेकार वाला कितना है? बेकाम का मतलब, मतलब जो ये तो काम जो आपका काम करता है उतना हीट है, तो बाकी जो फालतू हीट है वो कहाँ गया? <clears throat> जो फालतू वाला हीट है वो कहाँ है? फालतू वाला हीट मतलब भाई तुमने इतना हीट से तो मेटल मेल्ट किया, तो इतना हीट से मेटल आपने मेल्ट किया, लेकिन हीट, हीट पैदा कितना हुआ था सर? भर बचपन से हमें पता है, जब आई पता होता है, आर पता होता है एंड टी पता होता है, तो हीट पैदा होता है आई स्क्वायर आर टी। ये बचपन से पता है कि आपको हीट जो पैदा होता है कि आपने जो इलेक्ट्रिकल हीट दिया, इलेक्ट्रिकल जो इलेक्ट्रिकल हीट दिया वो कितना दिया सर? इलेक्ट्रिकल हीट का वैल्यू हो जाएगा I square R into T. क्यों सर आपने वी आई टी क्यों नहीं किया? वी आई टी भी होता है, वी आई टी भी होता है, ये आपका V square by R into T भी होता है। एक्चुअली जितना भी पावर का फॉर्मूला है उसमें टी मल्टीप्लाई कर दो, आपका हो जाएगा एनर्जी। क्या पावर का फॉर्मूला से टी मल्टीप्लाई, देखो कुछ फॉर्मूला रटना नहीं है, मंडल कहता है कि फॉर्मूला रटते रहोगे जिंदगी खराब हो जाएगा, इसलिए आपको एक जुगाड़ लगाना है कि पावर का फॉर्मूला हमने अभी अभी पता किया था, बोला हाँ किया था, पावर का फॉर्मूला हमने अभी अभी पता किया था। अगर पावर का फॉर्मूला आपको पता है तो अभी हीट का फॉर्मूला, हीट का फॉर्मूला क्या होगा सर? इंटू टाइम होगा और क्या होगा?
हीट का फॉर्मूला में इंटू टाइम होगा और क्या होगा, तो इसके चक्कर में जो हीट का पैदा होगा वो कितना हुआ ना, हीट पैदा हो गया that is equal to I square R into T. तो I square R into T किया तो आप आई दे रहा कितना 4000, तो 4000 का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस जो दिया गया दैट इज इक्वल टू, जो रेजिस्टेंस क्वेश्चन में दिया गया वो कितना है ना, दैट इज इक्वल टू 300 माइक्रो ओम, 300 micro ohm, 300 micro ohm. Sir 300 micro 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 का क्या करूं ना, 300 into ten to the power minus six कर दीजिए माइक्रो ओम में। आपका टाइम कितना लगा सर, टाइम लग गया आपका 0.12 सेकेंड। तो इतना जूल आपने हीट दे दिया। तो पता चला कि हमने जो हीट दिया वो आपका हीट दिया वो कितना है, हीट दिया 576, कितना रहा है सर 576 जूल, इतना हीट हम, हमने दे दिया। तो बताइए 576 दिया तो आपका डिसिपेट कितना हुआ सर, फालतू जो हीट गया हीट डिसिपेटेड, क्योंकि मुझे चाहिए था इतना मेल्ट करने के लिए उतना dissipated. Sir seven, uh, five seventy six minus जो four twenty eight point eight three है उतना माइनस कर दीजिए, उतना माइनस कर दीजिए। जैसे उतना माइनस कर देंगे आ जाएगा आपका कितना ही डिसिपेट हुआ। तो माइनस फाइव, अ, सेवेंटी सिक्स किया सर वन फोर्टी सेवन, कितना रहा है वन फोर्टी सेवन है, five hundred seventy six minus four hundred twenty eight, हाँ वन फोर्टी सेवन ही तो आ रहा है। तो आपका जो हीट डिसिपेटेड हुआ वो आपका आ रहा है वन हंड्रेड, अ, फोर्टी सेवन। तो आपका इसमें जो हीट डिसिपेटेड हुआ है वो आपका कितना है, हीट one hundred forty seven point one five, one five, one seven इतना जूल। तो इतना हमारा हीट डिसिपेटेड हुआ है। तो फिर एफ ए कितना आपका टोटल हीट था सर, इतना तो बेकार गया। तो परसेंटेज में निकालोगे तो आपका आ जाएगा one hundred forty seven point one seven divided by आपका five hundred seventy six into hundred percent. तो कितना परसेंट निकला, कितना परसेंट निकला, परसेंटेज निकालना है तो इसका परसेंटेज में जो जस्ट उसका जो एक्चुअल में हमारा 576 था ऐसे किया इंटू सर 25.55, कितना रहा है 25.55, 25.55% ये आपका हीट डिसिपेटेड है। आप बताइए कि पहले आपका कुछ आंसर आ रहा था, ऐसा क्यों आ रहा था, क्योंकि आपने क्वेश्चन पूरा पढ़ा नहीं, आंसर दे रहे थे।
बहुत लोगों ने आंसर सही निकाला, सही निकालने के बाद भी आंसर गलत हो गया, क्योंकि एग्जामिनर क्या पूछ रहा है वो देखना था ना। जो लोगों ने आंसर दिया, आपने क्या कर दिया, जो एफिशिएंट, उसका जो efficient, calculate the percentage of heat dissipated, ये नहीं पूछा था परसेंटेज हमारा कितना यूटिलाइज हुआ, परसेंटेज यूटिलाइज नहीं हुआ कि परसेंटेज। देखो मैंने ये सॉरी का कोई बात नहीं बेटा, यहाँ पे हम लर्निंग, हम यहाँ पे सीखने आए हैं, यहाँ पे सॉरी होने का कोई बात नहीं। दिमाग में एक ही बात होता है, गलती आपका एक बार अलाउड है, यहाँ पे कर दिया कोई बात नहीं, ये गलती आपका एग्जाम में नहीं होना चाहिए, बस इतना जो समझ लिया उसका लिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको क्या किया एग्जामिनर पूरा धोखाधड़ी किया है कि calculate the percentage of heat dissipated. आपने कभी भी बच्चे इतना थोड़ी देखता है कि डिसिपेटेड पूछा है, तो जनरली हमने आज तक जिंदगी में क्या निकाल के आया नहीं, आपका गलती होने का कारण भी है, क्योंकि आज तक हमने तो परसेंटेज अपना मेल्टिंग एफिशिएंसी निकालता है ना। आज तक ज-, ज-, धरती में जितना बार क्वेश्चन आया हमने मेल्टिंग एफिशिएंसी निकालता है। इसमें क्या किया, बोला मेल्टिंग एफिशिएंसी ना करके examiner percentage of heat dissipated पूछ लिया। तो डिसिपेटेड क्यों हुआ? अगर डिसिपेटेड का बात करोगे कि जब हम वेल्डिंग करते हैं, जैसा आपको मैंने तब से दिखा रहा था रेजिस्टेंस वेल्डिंग, रेजिस्टेंस वेल्डिंग के केस में भी आप देखिए कि जितना हीट पैदा हो रहा है पूरा हीट, जितना हीट पैदा हो रहा है पूरा के पूरा हीट मेल्टिंग करेगा ऐसा बात नहीं है। इसमें भी कंडक्शन होके जाएगा, इलेक्ट्रोड में भी कुछ जाएगा। इसके चक्कर में जो मेल्ट हुआ वो कितना हुआ और बाकी डिसिपेट हुआ है, वो डिसिपेट आपका बेस मेटल में भी जाता है, इलेक्ट्रोड में भी थोड़ा थोड़ा जाता है, तो सारे में थोड़ा थोड़ा जाता है, बेस मेटल में जाता है, इलेक्ट्रोड में भी थोड़ा थोड़ा जाता है, तो उसका सारे में थोड़ा थोड़ा जाता है। इसके कारण
ऐप में नहीं चला।
क्यों नहीं चल रहा,
अभी बंद हुआ थोड़ी देर पहले।
मैंने काट दिया क्या? और एक घंटे का इसमें दिया है,
हम्म।
इसलिए उसमें क्या किया वो बंद कर दिया।
तो आप बंद कर दीजिए यूट्यूब पे पढ़ा देना।
हाँ चलो खुश रहो, क्योंकि हमारा ना यहाँ पे इसमें एक घंटे का सेशन है और उसमें यूट्यूब में दिक्कत है, तो इसके चक्कर में हम इसको दोनों को क्लोज करते हैं। तो आपको कॉन्सेप्ट जो पढ़ाया पढ़ा, फिर कल शुरू करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है थोड़ा सा टाइमर का गड़बड़ हुआ है,
अभी एक बजे से है यूट्यूब पे। पार्ट टू।
फिर यूट्यूब है, ठीक है।
हाँ।